Hello friends, welcome to soulful kitchen. हम सभी ने nimbu ka achar कभी न कभी ज़रूर खाया है और हमें ये भी पता है कि ये बहुत अच्छा होता है और इसे हमारे घरों में बहुत ही सालों से बनाया जा रहा है। आज मैं भी आपके साथ एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी शेयर करूँगी और साथ ही साथ इसके बेनिफिट्स भी बताऊँगी, जो मैंने कुछ ढूंढ के निकाले हैं कि क्यों हम ये बचपन से अचार खाते आ रहे हैं घरों में और इसे प्रेफर किया जाता है इवन उपवास के दिनों में इसे साथ में हम उपवास की चीज़ों के साथ में खाते हैं। तो एक सिंपल सी रेसिपी और बीच-बीच में इसके बेनिफिट्स भी आते जाएंगे। तो आप एंड तक देखिए वीडियो को और बताइए मुझे आपको कैसा लगा ये। तो हमें इस अचार को बनाने के लिए सबसे पहले नींबू जो लेने हैं वो थोड़े से पके लेने हैं, एकदम हरे और कड़क छिलके वाले नींबू नहीं लेने चाहिए। पतला छिलका लीजिए जिसमें अच्छा रस हो, पर वो ज़्यादा पके हुए ना हो, नरम ना पड़ गए हों और उनमें ऊपर से दाग ना हो। तो आप देख रहे हैं इन्हें चार पीस में ऐसे कट कर लिया है। बेसिकली ये आठ पीस में कट किया है मैंने, आप चाहें तो चार पीस में भी कट कर सकते हैं, बड़े-बड़े पीसेस भी रख सकते हैं इसके। तो ये करीब बीस पच्चीस नींबू के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। और इसे डालने के लिए प्लास्टिक या कांच का बर्तन यूज़ करिए, स्टील या दूसरा मेटल यूज़ नहीं करना चाहिए हमें। और इसमें हम जो हमारे जो नींबू जो थोड़े से ख़राब हैं या पतले गले हुए नींबू या कुछ भी होंगे तो उनका रस आप इसमें डाल सकते हैं। तो करीब दस बारह नींबू का इनका ऐसा रस निकाल करके उसमें डाल दीजिए। अब इसे हमें करीब आधा कटोरी, नॉर्मल जो कटोरी होती है हमारी, या आधा कप भर के नमक, एक कटोरी भर के शक्कर डालना है। और ये हम गुड़ वाला बनाएंगे, गुड़ से अच्छी चाशनी आती है उसको, तो दो कटोरी भर के गुड़ डाल देना है हमें इसमें। और करीब आधा कटोरी लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप नहीं चाहें तो नहीं डालें, पर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि इसमें खट्टा मीठा तीखा सभी तरीके का टेस्ट आ जाता है। बस अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करके अब इसे चार से पाँच दिन तक हमें मैरिनेट होने के लिए रख देना है। ये अपने आप ये अच्छा सा इसमें रस आ जाएगा। हाँ, इसे एवरीडे चलाना है, रोज़ चलाना है। आप धूप में रखें तो भी चलेगा, नहीं रखेंगे तो भी चलेगा, घर में भी रह जाएगा। तो ये अभी देख रहे हैं आप, नींबू जो डाला था और गुड़, उससे मेल्ट होकर के इसमें थोड़ा सा चाशनी आ गई है। और अब इसे चार पाँच दिन हम चलाते जाएंगे, रोज़ एक एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और उसके बाद में पाँच से छः दिन बाद में आपका ये अचार खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी अचार होता है, इसे आप ज़रूर बना के खाइए। आपको मैंने इसके बेनिफिट्स बताए कि, कि क्या बेनिफिट्स होता है इसको खाने में। और पिकल में हमेशा नमक ज़्यादा होता है तो एक रीज़नेबल क्वांटिटी में ही यूज़ करिए। और साथ में दूसरी रेसिपीज़ हमारी आप देख सकते हो उपास में यूज़। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी हम नए वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.